ग्लो करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे लाइट हो रहा है। ये हो गया ऑफ बीच में, फिर ऊपर की तरफ करेंगे दोस्तों तो देखिए दोस्तों पूरी अच्छी तरह से ये लाइट ग्लो हो रही है। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नया सा रिपेयरिंग वीडियो के साथ। मैं sipu आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे youtube channel aapka_sipu_creation में। जैसे कि हर बार तरह एक नया नया वीडियो आप सभी के पास ही लेके आता रहता हूँ। तो आज एक रिपेयरिंग वीडियो शुरू करेंगे जो कि है एक Rechargeable torch light के ऊपर में, और ये दोनों तरफ से काम करते हैं। जैसे कि आप देख पाए दोस्तों, एक बड़ा सा पैनल है एलईडी लाइट का, उसके साइड एक छोटा सा एलईडी लाइट है यहाँ पे, और ये दोनों तरफ से काम करता है। आप चाहें तो इसके अंदर में रिचार्जेबल बैटरी लगा हुआ है, और चाहें तो आप इससे डबल ए का तीन चार बैटरी यहाँ पे लगा के इसको जला सकते हैं। उसके बाद आप देख पाएँगे दोस्तों, ये टूट के क्रैक हो चुका है, और इसके साथ इसकी जो स्विच है वो भी हम देख लेते हैं इसको। और देखिए दोस्तों, इसकी स्विच भी पूरी तरह से गायब है, मेरे को बस इस तरह से आया हुआ है और ये पूरी तरह से टूटा हुआ है। तो हम इसको ओपन करके देखेंगे क्या क्या अंदर में क्या क्या टूटा हुआ है, क्या नहीं, किस क्या क्या कनेक्शन छूटा है कि नहीं छूटा है। ये लाइट हमारा जो बड़ा वाला पैनल लाइट ये जल रहा है कि नहीं, ये वाला टॉर्च लाइट जल रहा है कि नहीं, सारा का सारा चेक करेंगे, सारा का सारा इसमें नया डालेंगे, सही करके इसको ही छोड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले इसके जो सब स्क्रू है, सो स्क्रू को अनस्क्रू कर लेते हैं। फटाफट से अनस्क्रू करके आपको दिखाता हूँ ओपन करके। तो दोस्तों, इसकी अंदर की स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बड़ी वाली पैनल में आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो स्विच लगा हुआ था इसमें से ये एक तार निकला हुआ है, ये एक तार निकला हुआ है, और उसके साथ इसकी इनपुट वाला वायर ये एक निकला हुआ है। और एक है देखो, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक रेजिस्टेंस क्यों लगा हुआ है वो भी आपको मैं बताऊँगा, आप वीडियो में बने रहिए। तो ये जो लाइट पैनल है इसको दोनों तरफ से चलाने के लिए, यानी कि एक ये जो रेड वायर है इसको फुल ग्लो करने के लिए लगा हुआ है। इसमें अगर डायरेक्ट 4.7 या 4 वोल्ट यहाँ पे सप्लाई देंगे तो लाइट पूरी तरह से ग्लो करेगा, और इसकी लाइट को थोड़ी सी डाउन करने के लिए, डिम करने के लिए जो बोलते हैं, उसके लिए एक रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है। तो उसके बाद ये टॉर्च का भी अलग से कनेक्शन है, अलग है, मतलब ये थ्री इन वन स्विच लगाना चाहिए यहाँ पे, छोटा वाला जो आता है, यानी कि आगे करेंगे तो ये टॉर्च जलेगा, बीच में रखेंगे बंद हो जाएगा, उसके पीछे करेंगे लाइट थोड़ा सा ग्लो कम करेगा, डिम जलेगा, उसके बाद और पीछे करेंगे तो फुल लाइट ग्लो होगा। तो वो वाला स्विच हमारे पास नहीं है, अवेलेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर पुराना वाला होता तो उसको दिखा के मार्केट से ले आते थे, मगर इसके बाद स्विच ही गायब था। तो इसके जगह पे हम ऐसे करेंगे, सिस्टम करेंगे कि ये लाइट एक बार जलेगा, ऑफ करने के बाद फिर दोबारा ऑन करेंगे तो ये लाइट जलेगा। टू इन वन स्विच लगाएंगे इसमें, तो वो सिस्टम यहाँ पे करना, करना होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ वायर इसमें टूटा हुआ है, सोल्डरिंग छोड़ा हुआ है, उसको भी हम सही करेंगे इस वीडियो में। अब वीडियो को देखते रहिए और इसकी सर्किट को हम ओपन कर लेते हैं यहाँ पे। तो इस टाइप की कुछ सर्किट है जो कि एक पीएफ लगी हुई है और इसकी पीछे अभी चाइना वाला किट है तो इसमें ब्रिज रेक्टिफायर ये वाला ही लगा हुआ है, ये छोटा वाला। इसको मैं आपको नज़दीक में दिखा रहा हूँ कि हर इस किसी में आपको ये वाली जो ब्रिज रेक्टिफायर देखने को मिलेगा, डायोड वाला ब्रिज रेक्टिफायर नहीं मिलेगा। उसके बाद ये है इसकी बैटरी वाला आउटपुट और ये है वाइट कलर का इसकी इनपुट जो कि पावर सॉकेट में इनपुट होता है 220 वोल्ट 230 वोल्ट। तो इसकी सोल्डरिंग यहाँ से छूट गई है और बैटरी है, बैटरी का वायर ये दोनों है, डायरेक्ट इसके साथ प्लस माइनस में लगी हुई है। इसकी जो डबल ए के जो साइज वाला बैटरी है उसका से इसकी जो चार्जिंग वाला सब लगी हुई है इस वाली बैटरी से। और ये इसकी आउटपुट है, बैटरी से जो पावर आता है। और उसके बाद ये इसकी लाइट है। तो हम फ़िलहाल दोनों को चेक करेंगे, क्या ये लाइट ग्लो करता है, क्या ये पैनल ग्लो करता है। तो सबसे पहले ये आपको चेक करना है कि पैनल आपका ग्लो करता है या नहीं करता है। अगर जब तक आपका पैनल ग्लो नहीं करेगा, सही नहीं होगा, तो आगे का प्रोसीजर करने से भी आपका लाइट ग्लो नहीं बनेगा। तो बारी बारी करके हम ये वाला लाइट को और ये वाला लाइट को मैं दिखाता हूँ आपको। इस वाली येलो वायर है जो बैटरी के है, उसको मैं इसकी जो पैनल की जो रेड वायर है उसके साथ मैं कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लाइट जल रही है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ग्लो होगा, थोड़ी सी ग्लो होगा, इसमें लाइट कम है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पता चल रहा है थोड़ा सा, यहाँ पे देखिए ध्यान से देखिए, मैं अभी थोड़ा सा इसको डाउन कर रहा हूँ, अंधेरा टाइप का कुछ कर रहा हूँ और अंधेरा टाइप का करने से आपको इसकी लाइट पता चलेगा, ये लाइट ग्लो कर रही है, यानी कि बैटरी में पावर कम है। उसके बाद इस वाली लाइट को भी हम चेक करेंगे कि ये ग्लो करता है कि नहीं। देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल भी ग्लो नहीं कर रहा है क्योंकि इसकी एलईडी ख़राब हो चुकी है। तो इसकी एलईडी भी हम Replace करेंगे एक नया एलईडी के साथ। आपको अभी पता नहीं चल रहा है, और मैं आपको एक मोबाइल का जो चार्जर है उसके साथ मैं आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये लाइट ग्लो करता है या नहीं करता है, क्योंकि बैटरी का चार्ज बहुत कम है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पे चार्जर से हम चेक करने वाले हैं कि ये वाले हमारा जो पैनल है बड़ा वाला और ये जो लाइट है ये सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो आपको परफेक्टली अभी यहाँ पे दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे सोल्ड डिसोल्डरिंग करके यहाँ पे निकाल चुका हूँ और निकालने के बाद यहाँ पे हम चेक करेंगे। तो इसको भी हम निकाल लेते हैं, उसके बाद इसको वापस तो ऐसे ही बॉल तो कनेक्शन करना है। तो इसके लिए हम इसको यहाँ पे जो नेगेटिव वाला पॉइंट है उसको हम निकाल देते हैं यहाँ पे डिसोल्डरिंग करके।
ठीक है, ये निकल गया। और उसके बाद हम इसको चेक करेंगे हमारा पावर सॉकेट में और इसमें चेक करेंगे कि हमारा जो बॉल है वो जलता है कि नहीं। तो इसके लिए हमको एक छोटी सी रेजिस्टेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसमें तो रेजिस्टेंस लगा हुआ है तो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप डायरेक्ट इसमें चेक करेंगे तो आपको एक रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये चार्जर आपका फाइव वोल्ट है और ये एलईडी ग्लो करता है चार वोल्ट, तो आपका बल्ब ख़राब होने का चांस भी रहता है। तो ये इसकी नेगेटिव है और ये इसकी पॉजिटिव है, ठीक है। और इसको हम देखिए दोस्तों, यहाँ पे लाइट ग्लो कर रहा है, अच्छी तरह से लाइट ग्लो कर रहा है। मैं ये यहाँ पे कनेक्शन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये डायरेक्ट है, पाँच वोल्ट में ये एलईडी पैनल हमारा ख़राब हो सकता है। तो ये जो रेजिस्टेंस लगी हुई है उसके लिए मैं यहाँ पे इसको यूज कर रहा हूँ। आप देखिए दोस्तों कितनी अच्छी तरह से लाइट ग्लो कर रही है। ठीक उसी तरह से आपको क्या करना होगा, ये वाली लाइट को भी चेक करना होगा। ठीक उसी तरह से यहाँ पे एक आपको रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा और यहाँ से चेक करना पड़ेगा। अगर रेजिस्टेंस भी नहीं है तो आप एक डायोड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जिसके वजह से आपकी एलईडी ख़राब नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे एक डायोड निकाल लेता हूँ। डायोड क्या करेगा, इसके वोल्टेज को आपको ड्रॉप कर लेगा। इसमें हम चेक करेंगे बारी बारी करके। इसको लगाए नेगेटिव में और इसकी जो पॉजिटिव है, ये जो ब्लैक पट्टी है ये इसकी पॉजिटिव साइड है और इसको इस तरह से ब्लैक पट्टी को लगाएंगे और यहाँ पे बाकी इस वाली वायर को यहाँ पे टच करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसकी लाइट ग्लो नहीं कर रही है, यानी कि इसकी एलईडी ख़राब है। अगर चाहेंगे तो आप सोच रहे होंगे कि प्लस माइनस उल्टा पुल्टा हो गया, तो इसके आपके हिसाब से मैं आपको वायर भी रिवर्स करके आपको दिखा देता हूँ एलईडी का। तो देखिएगा आप दोस्तों, लाइट उसी के उसी है, ग्लो नहीं करेगा। देखिए दोस्तों, और एक डायोड का मदद से आपका डाउट भी क्लियर कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, ये है नेगेटिव साइड और ये इसकी पॉजिटिव। देखिए दोस्तों, लाइट ग्लो कर रहा है, डायोड से कम हो जाता है वोल्टेज। तो आप देखिए दोस्तों, ये पैनल सही है, ये एलईडी की एलईडी, इसका एलईडी ख़राब है। तो इसका एलईडी को हम रिपेयर करेंगे, इसके जगह पे नया एलईडी इसमें डालेंगे। तो सबसे पहला काम यही कर लेते हैं, इसमें एक नया एलईडी डाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें वन वाट की एलईडी लगी हुई है, जो कि पुराने वाली एलईडी का मॉडल में जैसे आता थे टॉर्च, उसी वाला है। तो same to same one watt का यहाँ पे लाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ मेरे पास है कि नहीं। तो दोस्तों ये एलईडी हमको मिल चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे सोल्डिंग का काम हो चुकी है। अब चलते हैं, चेक कर लेते हैं एक बार में प्लस कौन सा साइड था, माइनस कौन सा साइड था, हमारा सही तरह से लगा है कि नहीं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, वही मल्टीमीटर से आप चेक भी कर सकते हैं और चाहे तो बैटरी से भी चेक कर सकते हैं। तो मल्टीमीटर से चेक कर देते हैं, हमारे पास मल्टीमीटर है, तो आप चाहें तो एलीमीटर या बैटरी से भी चेक कर सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्लस का साइड कौन सा है, माइनस का साइड कौन सा है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये है आपका प्लस का साइड, ये है आपका माइनस का साइड। तो प्लस का साइड में हम इसमें प्लस वाला पर रखेंगे और नेगेटिव में नेगेटिव को रखेंगे तो आप देखिएगा इसमें लाइट ग्लो करेगा। देखिए दोस्तों, यानी कि हमारा कनेक्शन अच्छी तरह से हो गया है। तो इसको करेंगे इसके साथ फिट। अब है बाकी का कनेक्शन स्टेप बाय स्टेप कर लेते हैं इसकी कनेक्शन के साथ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे दोनों ट्रैक बनी हुई है। यहाँ पे एसी सप्लाई जाएगा, यहाँ से डीसी आउटपुट होगा। तो एसी सप्लाई में एक वायर यहाँ पे लग चुकी है ये वाले ट्रैक में, और दूसरी वाली ट्रैक यहाँ पे खाली है इसके लिए। तो यहाँ पे कनेक्शन होगा ये वाइट कलर का वायर। यहाँ तक का कनेक्शन हमारा ओके हो चुका है। तो हम इसको फिट कर लेंगे कुछ इस तरह से। इसकी सर्किट लगी हुई थी तो इसको भी हम इसे फिट कर दिए हैं। अच्छी तरह से ये फिट हो चुकी है और इसको भी हम यहाँ पे फिट कर लेते हैं। यहाँ पे फिट हो चुका ये वाली पावर सॉकेट। उसके बाद इसकी जो प्लस वाला है ये आ गया है और इसकी नेगेटिव और इसकी नेगेटिव हम लगा देते हैं। यहाँ पे चार लॉक दी गई है, चार लॉक को निकाल के अब ये पैनल को खोल के ये रेजिस्टेंस को आप निकाल सकते हैं या तो इस वाली को भी निकाल सकते हैं, जिसमें जितना ज़्यादा लाइट हो उस उस टाइप का कनेक्शन यहाँ पे करना होगा। तो इसकी नेगेटिव सबको एक साथ कनेक्शन कर लेते हैं, जो यहाँ पे इसकी नेगेटिव का पॉइंट है। तो हमको सिर्फ यहाँ पे स्विच कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे हम स्विच कनेक्शन करेंगे, कुछ इस टाइप की स्विच यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। छोटी वाली स्विच नहीं था तो ये वाले स्विच करेंगे। तो बीच में ऑफ, ये ऑन हो गया, बीच में ऑफ, ये दूसरा ऑन। तो यहाँ पे तीन वायर दोनों लाइट के लिए, तीन पिन दोनों लाइट के लिए यहाँ पे कनेक्शन हो जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा कटिंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसको करके कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कटिंग हो चुकी है, आप देख पाएँ दोस्तों यहाँ पे अच्छी तरह से कटिंग हो चुकी है, पूरी तरह से स्विच यहाँ पे फिट होने वाली है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम इसको पॉजिटिव जो बैटरी से आ रहे हैं वो हम लगाएंगे स्विच की बीचों बीच में। तो मैं यहाँ पे जो ऊपर वाला जो स्विच है तो उसको ऑन करूँगा तो ये वाला लाइट जलेगा। उस सिस्टम उसी हिसाब से मैं यहाँ पे सिस्टम कर रहा हूँ। तो आप अपने हिसाब से सिस्टम कर सकते हैं किस तरह से आपको लाइट जलानी है नहीं जलानी है। तो और नीचे की तरफ करने से ये बड़ा वाला पैनल जो है वो जलेगा, वो ग्लो करेगा। मैं कुछ उस हिसाब से मैं इसको सेट कर रहा हूँ, तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो इसकी वायर को मैं इधर से लेके मैं इसको सेट कर दूंगा और स्विच को बाहर की तरफ लेके इसको पुश कर दूंगा अंदर की तरफ से। बस आप देखते रहिए। तो देखिए दोस्तों ये लाइट ग्लो कर रही है और ये ऑफ हो गया और इसकी पैनल को चालू करेंगे, थोड़ी सी लाइट ग्लो कर रही है, आपको दिखाई नहीं देगा। मैं आपको चार्ज करके इसको, ये चार्ज कम है, मैं आपको सेट करके आपको दिखाता हूँ। अब ये स्विच को अंदर की तरफ पुश कर देंगे तो ये हो गया। तो आप देख पाएँ दोस्तों ये आगे वाला जल रहा है और लाइट को मैं थोड़ा सा अंधेरा कर दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे लाइट ब्लिंक कर रही है। ये फुल चार्ज नहीं है, वो अगर फुल चार्ज हो जाएगा तो लाइट ग्लो करेगा, मैं आपको दिखाऊंगा। फाइनली दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट होकर रेडी हो चुकी है। यहाँ पे देख पाए दोस्तों सामने में, और मेन जो इसकी प्रॉब्लम था स्विच वाला प्रॉब्लम, ये सही हो चुकी है। और इसमें करना है बस चार्जिंग का सिस्टम करना है और यहाँ पे ग्लू फ्लू इसको लगा के इसको फिक्स कर ही देंगे। तो ये तो बात बात है। मेन जो प्रॉब्लम था इसको चालू करना था, तो ये इसके लिए हमको क्या करना होगा, ये जो मेन बोर्ड है इसमें से हम इस वाले इस टाइप की कुछ कॉर्ड इसमें लगेगी, तो हम इसमें इंसर्ट कर लेते हैं चार्जिंग के लिए। और ये चार्जिंग वाला इंडिकेटर जले ग्लो करेगा तो इसको हम इसे लगाते हैं। और आप देखिएगा यहाँ पे, देखिए दोस्तों यहाँ पे लाइट ग्लो कर रही है। यहाँ पे देखिए दोस्तों लाइट ग्लो कर रही है, यहाँ पे चार्जिंग का सिस्टम हो रहा है। थोड़ी देर के लिए इसको रखते हैं और उसके बाद इसको ग्लो करके देखते हैं कि ये अच्छी तरह से ग्लो होता है कि नहीं। जो पहले इतना अच्छे से ग्लो नहीं हो रहा था तो अभी कैसे ग्लो हो रहा है वो देखेंगे। तो इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देते हैं। तो दोस्तों थोड़ी देर के लिए चार्ज में बैठाने के बाद हम इसको करते हैं पावर ऑफ और उसके बाद इसको हम ग्लो करके देखते हैं। तो मैंने सिस्टम किया था, ऊपर करेंगे तो ये लाइट ग्लो होगा, नीचे की तरफ ऑन करेंगे तो ये लाइट ग्लो होगा। तो देखते हैं वो होता है कि नहीं। तो यहाँ पे नीचे की तरफ ग्लो करते हैं तो देखिए दोस्तों अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे लाइट हो रहा है। ये हो गया ऑफ बीच में, फिर ऊपर की तरफ करेंगे दोस्तों तो देखिए दोस्तों पूरी अच्छी तरह से ये लाइट ग्लो हो रही है और फोकस भी देखिएगा, देखिए दोस्तों अच्छी तरह से फोकस हो रहा है। तो <clears throat> यहाँ पे हमारा टॉर्च बन के रेडी हो चुकी है और इस टाइप की छोटी मोटी रिपेयर भी आप भी कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिए, यही तो आपको पता ही होगा। मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।